नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे Saral Patti और संयुक्त पत्ती के बारे में। जैसे कि प्रश्न है, सरल एवं संयुक्त पत्ती को संक्षेप में समझाओ। उत्तर है Saral Patti. Saral Patti को अंग्रेजी में सिंपल लीफ कहते हैं। ये ऐसी पत्तियां हैं जिनका पर्ण फलक या तो विभाजित नहीं होता या विभाजित होता है तो उसका कटाव मध्य सिरा तक नहीं जाता है, जिसके कारण पर्ण फलक एक ही दिखाई देता है। उदाहरण है आम, जामुन, पपीता आदि। ये ऐसी पत्तियां हैं जिनका पर्ण फलक या तो विभाजित नहीं होता या विभाजित होता है तो उसका कटाव मध्य सिरा तक नहीं जाता है। सरल पत्तियां ऐसी पत्तियां हैं जिनका पर्ण फलक या तो विभाजित नहीं होता या विभाजित होता है तो उसका कटाव मध्य सिरा तक नहीं जाता है, जिसके कारण पर्ण फलक एक ही दिखाई देता है और जिसके कारण पर्ण फलक एक ही दिखाई देता है। उदाहरण है आम, जामुन, पपीता आदि। संयुक्त पत्ती। संयुक्त पत्ती को अंग्रेजी में कंपाउंड लीफ कहते हैं। ये ऐसी पत्तियां हैं जिनके पर्ण फलक का कटाव मध्य सिरा तक जाता है। संयुक्त पत्ती ऐसी पत्तियां हैं जिनके पर्ण फलक का कटाव मध्य सिरा तक जाता है, जिसके कारण पर्ण फलक कई पालियों में विभाजित हो जाता है, जिन्हें पत्रक कहते हैं। और जिसके कारण पर्ण फलक कई पालियों में विभाजित हो जाता है, जिन्हें पत्रक कहते हैं। उदाहरण है नीम, इमली, बबूल आदि। तो हे गाइज, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, comment करें, शेयर करें और subscribe करें। धन्यवाद।